असलाम लाइकों वेलकुम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप लोग तो आज हम आपको बताएंगे कैप के साथ प्री लाइटनिंग का मैथट ए टू जी आपको मैथट बताएंगे आपने पूरी वीडियो को अच्छे से और गौर से देखना है फिर ही आपको इसका फाइदा ह को ओगा हमने बालों को कैप पहना लिए ठीक है और पहणाने से पहले आपने बालों को अच्छे से कॉम कर लेने आप अच्छे से ब्रॉश कर자 बालों को टंगल फरी कर ले गा कहीं से आपकी मोटी हाई-लाइट सेँ अगी और कहीं पर भारीक होंगी तो आप देख सकते हैं कि यह है ने तकरीब त्माम बाल जो हैं एक जैसे सेक्षिन काप से निकल लिय leak है और section निकालने पे आपने जरूर ख्याल करना है कि समूदली निकालें क्लाइट को पेइन ना हो ठीक है तो अब हमने जो है वो मिक्सिंग करनी है इसकी प्रॉड़क्ट की मिक्सिंग करनी है तो हम क्योंने यूज कर रहें क्योंने का हम 40 डिवल्पर यूज कर रहें तो इसमें हम 1.5 स्कूप जो है वो ब्लॉंडर का यूज करेंगे ये मेरे पास फिलमेजी का भी है लेकिन आज हम वर्किंग क्योंने पे करें परसनल ये मुझे दोनों पसान दें क्योंके इनकी वर्किंग अच्छी है जब भी बालों पे काम करें तो अच्छा ही प्रोड़क्ट यूज करें ताकि रिजल्ट भी आपका अच्छा है और क्लाइंट के बाल भी खराब ना हो डैमिज वगर ना हो तो अब हम इसमें 1.5 स्कूप जो है वो ब्लॉंडर का अड़ करेंगे और एक बात ये कि जब भी ब्लॉंडर आप प्री लाइटनिंग के लिए यूज करें तो ब्लू कलर का ही ब्लॉंडर यूज करें इसके रिजल्ट काफी जादा अच्छे होते हैं बनिस्बत वाइट ब्लॉंडर के तो आपने इसकी प्रॉडक्ट की मिकसिंग बहुत अच्छी करनी है जितनी प्रॉडक्ट की मिकसिंग अच्छी होगी उतने ही आपके रिजल्ट अच्छे हैंगे ये हमने थोड़ा सा ड्वेलपर और एड़ किया है आपने भी उतना जो है वो अगर कम लगे आपको आपका ब्रश समूद नहीं चलता तो आपने थोड़ा ड्वेलपर पीच में और एड़ कर लेना है ताब कि आपका जो ब्रश है वो समूद ली चले अब हम प्रड़क्ट की जो अप्लिकेशन करते हैं बालों पे अप्लिकेशन करने से पहले आप गलव्स लाजमी पहलने ताब के आपके जो हाथ हैं उनकी स्किन को भी प्रॉब्लम ना हो और बालों पे जो अप्लिकेशन करनी है वो अप्लिकेशन बहुत अच्छी होनी चाहि आपके अच्छी होनी चाहिए ताकि आपके रिजर्ड अच्छे हैं जब तक आप अप्लिकेशन अच्छी नहीं करेंगे तब तक आपके रिजर्ड भी अच्छे नहीं आएंगे और एक यहां पर और जुरुरी बात कि आपने कभी भी 30 और 40 जो है डिवेलपर है स्किन पर इस developer को आपने रूर्स में नहीं लगाना ठीक है रूर्स छोड़ के आपने हमेशे इस product को लगाना है यह हमारी आप देख सकते हैं कि पूरी application हो चुकी है अब हमने इसको अच्छे से result निकला है अगर दुबारा कहीं product लगाने की जरूरत है तो लगाएंगे यह आप देख सकते हैं कि हमारे कहीं कहीं पे थोड़ा बहुत अभी जो है वो result आने वाला है रहता है अभी तो हम इसको दुबारा से shower cap पहना के थोड़ी से इसको heat देंगे और जब आपने दुबारा इसको heat देनी है या check करना है कहीं पे जो रह गया हो वहाँ पे आपने product की multiplication कर देनी है यह हमारा आप देख सकते हैं कि तमाम result बालों पे एक जैसा है रूट से length तक एक जैसा result आया है और जितना हमारी client को चाहिए था हमने वो achieve कर लिया अब यहां पे एक और बात है कि अगर आपने base color भी change करना है तो आप cap उतारने के बाद तमाम बालों में कोई भी आपका जो desire color है वो आप लगा सकती है तो आप देख सकते हैं कि हमारा result सब बालों पे एक जैसा है और हमारे तमाम बालों के जो section हमने लिये थे वो भी एक जैसे ही आएंगे है ऐसे करने से जो है आ आपका result बहुत खुबसूरत आता है और आपका customer भी खुश होता है और अब हम आपको इसका final result दिखाएंगे pre lightning का बालों को dry करने के बाद अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please मेरा channel subscribe करें या आप देख सकते हैं कि माशाला से कितना अच्छा result है तो अपना बहुत सरा ख्याल रिखेगा आला हाफिज